Big Boss 13 दा दूसरा नाम है Controversies दा कार्विच ते हाली ते विच इस सुनन चार्या सी कि पंचाबी इंडस्ट्री तो एक खोर सिंगर जा रहे ने Big Boss 13 दे कार्विच ते इस सिंगर सी हिमांची कुराना जिते पहले ओल्रेडी शेनास गिल उस कार्विच है ते हो थे मायरा शर्मा जो कई पंचाबी गाने दे विच सानु फीचर कर दे नजर आ चुके ने एक तोनों ता पहली Big Boss दे कार्विच ने पर ओ थे सुनन चार्या सी कि हुन हिमांची प्राणना बिकबश दे कार्विच चल जांदीओ पर होन इस सारी गल्ना दी ओफिच अनाउंसमेंट कर देती गया है ते इसदा भी खुलासा हो चुक है कि हमांची कुराना बिकबश दे कार्विच जारी यह नहीं जारी है ता में तो अंदास भी आगे एक ये जोग बिगबॉस 13, so here is an official announcement from me. I am not going in Big Boss house as a wildcard contestant and I want to clear many things with my audience and national media. उनाने अगली पोस ते विच था से क्यों फेले भी offer आया सी ते उनाने आपर एकलाइन किता था क्योंकि Big Boss जो रूल सी उना थे वाल्यूस बगें सी ते हुन अनानो जदो वाल्कार एंट्री दे नाल लिख्या फिर्स फॉल हमारी मीटिंग हुई थी बिग बॉस टीम के साथ they want me as a contestant over there for the show but उस ताम उनके रूल मेरी वाल्यूस के अगेंस जा रहे थे so हमने अवाइड किया वहाँ जाना then अभी उनके रूल सेंग हुई थे and they want me as wildcard contestants but I am jam-packed with my schedule committed for shoots, events, digital endorsements, personal vacations etc in advance so because of our schedule and our conditions so this biggboss thing wouldn't work for me so you know biggboss 13th offer decline भी कार देता पर नाल देनाल ओनाने अपने कम थोड़ा जे boost भी कार देता की हाँ जी मेरकुल बहुत जादा काम है मैं बहुत जाम-packed मेरा schedule बहुत जादा बिजी है पर इस देनाल ही मांशी खुराना ने अपनी आगली post देविच दुछ सेहा की लोग उनानों पुछ्रे ने यानि की media जानना चांदि है कि ओना दे की विवाद होए सी पूरी कहाणी जानके उसनों रवील करन लोग का देनाल लोग मिसिंटरप्रेट ना होन इस पोस्ट देविच ओना ने लिख्या सभी सोशल मीडिया पेज़ में पेज़ सेल रिक्वेस्ट है प्लीजडर कुछ रुद करना होता तो पूरी पात वाइएस कज़ जाता और और सब्स से request है कि इस question को बार-बार मत पूछें, because audience को लगता हम खुद दुबारा start करते हैं वो बाते हैं. इन लास्ट, माफी और सुला की गुंजायश वहां होती, जहां सामने वाला person वो चीज दिल से चाता हो. बट मेरे fans, बाकी audience, social media, YouTube इस बात के गवाँ है कि time to time and even just before entering in Big Boss 13 और नाशनल टीवी पर भी उनकी तरफ मेरे मूँ तोडने की बात की गई है. अगर मैं Big Boss 13 में जाती तो इसलिए नहीं जाती कि वहां कौन है, कौन नहीं. मुझे fight scenes से पहले भी फरक नहीं पड़ता था और अभी भी नहीं पड़ता. मैं बहुत आगे निकल आई हूँ उस बात से. इस सारी पोस्ते विच उनाने इशारा दे देता कि पुराने विवादा देनाल उनानों बहुत जाता फरक पया सी, ते ओथी उना दी मदर, डिप्रेशन तो भी गुद्रे सी, जिते उना दे ब्रदा भी काफी जाधा हर्ट होया सी. इस सब से बहुत जबना दे बार दोतीजस यहों धिबारा गालबादी नहीं करना जांदी है, ते नाल दे नाल ऊ newidya क्या दिए और णिबा स्टीबॉइży ऊंशो ना Y investments के णिखने हैं और अपना काम करना चांदे है. ते वो कर दे रहेंगे. So as a responsible Punjabi artist उपना काम करना चांदे या ते Big Boss 13 ते विच ओन नहीं जा रहे as a wildcard entry ये तक confirmation हो चुकी है. पर हुन दुसी सानु दासना है कि तो आनु ही मांची को नाना दाई decision के हो चया लगा कि ओ सही कारे नहीं या गलत? तो सानु अपने answers कमेंट सेक्शन दे विच कमेंट करके जरूर दसो ते होजी हो इंट्रिस्टी पॉलिवूर ते बॉलिवूर ते बॉलिवूर ते लेटेस्ट अपडेट्स वास्ते मंजाब दा पहला पॉके टीवी ते गब्रू लाइफ टीवी देखन वास्ते ए गब्रू कर लो डाउनलोर्स ते एंट्रेटेन्मेंट एंजॉय करो लाइव जित्थे मर्व